मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ देखिए इन्होंने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है दूद को बागवट्टी जी ने बोला है शाम को ही पीना है अब इनका प्रश्णी है कि हम सुबह चाई पीते हैं काफी पीते हैं तो दूद उसमें होता ही है तो क्या करें बागवट्टी जी के किसी भी शब्द कोश में चाई भी नहीं है काफी भी नहीं है क्योंकि बागवट्टी जी साड़े तीन हजार साल पहले हुए यह चाई काफी तो ढ़ाई तीन सो साल पुरानी है जादा से जादा चार सो साल पुरानी तो चाई काफी के बारे में उनका पूरा शास्त्र मौन है बने कहीं एक भी सूत्र ऐसा नहीं है जहां चाई और कौफी का जिक्रा आता है हाँ काढ़े का जिक्रुनों ने किया है काढ़े का जिक्रुनों ने किया है वो यह कहते हैं कि जो काढ़ा आपके वात को कम करे आपके पित्ट को कम करे और कफ को कम करे ऐसा कोई भी काढ़ा दूद के साथ मिला कर सुबह पिया जा सकता है कोई भी काढ़ा जैसे आज आप काढ़ा पीने जा रहे हैं वो अरजुन की छाल का काढ़ा है अरजुन की छाल का काढ़ा आप जानते हैं वात को सबसे तेजी से कम करने वाला है शरीर की जो एसिडिटी होती है रक्त की एसिडिटी एक होती है पेट की एसिडिटी उससे भी ज्यादा खराब है रक्त की एसिडिटी खून की अमलता ही है जो हर्ट अटेक लाती है तो रक्त की एसिडिटी को कम करने की दुनिया में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में बागवट जी ने बताई है तो वो अरजुन की छाल है तो आज आप काड़ा पिएंगे अरजुन की छाल का और दुर्भागे से या सौभागे से ये कुछ ऐसा समय है दिसंबर जनवरी और नवंबर ये बात का ही समय है शरीर में वायू का प्रकोप ठंड के दिनों में जादा होता है उस समय अगर आप अरजुन की छाल का काड़ा दूद में बना कर पिएं तो आपके लिए आउशदी है जी? नहीं नहीं गरम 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 क्योंकि वो आउशदी है भोजन नहीं है भोजन और आउशदी में अंतर बताया भोजन वो है जो 24 गंटे में आप नियमित रूप से आपके पेटकी आवशकता के अनुसार खाएं और सालों साल खाते जाएं आउशदी वो है जो थोड़े समय के लिए तातकालिक प्रभाव के लिए आप पिएं तो ये काड़ा आउशदी है सुबह के अगर समय नवंबर दिसंबर जनवरी ये तीन महीने हैं जो वात के महीने माने जाते हैं फिर गर्मियों के महीने पित्त के महीने आ जाते हैं फिर बारिश के महीने और उसके आगे थोड़ा महीना कफ का महीना आ जाता है तो ये बात पित्त कफ के महीने भी होते हैं जैसे शरीर है वैसे महीने तो इस महीने के हिसाब से सुबह काड़ा पी सकते हैं तो काड़े के रूप में पीजिए माने सुबह दूद पी नहीं है न तो उसमें अरजुन की छाल का पाउडर डाल के पीजिए तो दो फायदे होंगे बविश्य के लिए आपको हर्ट एटेक फ्री होने की गारंटी बविश्य के लिए और अब तक आपने जो कच्रा खा लिया है इसके निकल जाने की गारंटी क्योंकि ये जो अरजुन की छाल का पाउडर है रक्त को सबसे ज़्यादा शुद करता है और कच्रा रक्त में ही सबसे ज़्यादा जमा होता है जिसको कॉलेस्ट्रॉल कहते है न वो कच्रा ही है तो अब तक आपके रक्त में जो कॉलेस्ट्रॉल जमा है इसको निकालना है बाहर तो अरजुन की छाल इसमें सबसे ज़्यादा उप्योगी है और सौभागे की बात ये है कि 40 रुपई किलो मिलती है क्या वाओ चालीस रुपई किलो बीस रुपई किलो बीस रुपई किलो अरजुन की छाल मिलती है और डेड़ सो रुपई किलो चाहे मिलती है और चौदे सो रुपई किलो कॉफी मिलती है और बीस रुपई किलो अरजुन की छाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिये, मारवाडी बनिये, कुछ तो अपने रक्त में लाईए, मारवाड का, राजिस्थान का, गुजरात का, तो 20 रूपए किलो की अरजुन की छाल, नियमित रूप से, आप पीजे मैं आपसे विनमरता पूरवक कह रहा हूँ, कि आप सब अपने घ चाल का पाउडर दूद में डाल कर पीते रहिए, और अगले साल का याद रखिए, नवंबर, दिसंबर, जन्वरी, तो ये तीन महीने अरजुन की छाल पिया, तो पूरे साल बर का कच्रा निकालता है, और अगले सालों की गारंटी, हर्ट अटेक फ्री, क्वांटिटी कित गुड़, गुड़ नहीं मिले तो एक गुड़ जैसी चीज आती है, काकवी, काकवी आप समझते हैं, गुड़ को बनने से पहले की स्टेज है, वो तरल गुड़ होता है, तरल गुड़, लिक्विड फॉर्म का गुड़, वो काकवी कहलाता है, तो या तो काकवी या तो नहीं मिले तो खांड, खांड आप समझते हैं, और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा, शक्कर नहीं, क्योंकि बाग बट्टी जी की सूची में कहीं शुगर नहीं है, क्योंकि शुगर बनती नहीं थी, साड़े तीन हजार साल पहले गुड बनता था, काकवी बनती थी, खांड बनती थी, बूरा बनता था, चीनी बनना 200-200 साल से शुरू हुआ है, जी, मिश्री बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आपने कहा, मुझे भूल गया, मैं आप से पहले ही कहना चाहता, मिश्री, मिठा की चाल और दूद के काड़े में, नहीं तो गुड डालिये, नहीं तो काकवी डालिये, नहीं तो खांड डालिये, अंत में कुछ नहीं मिलता तो बूरा डाली, और बूरा वो वाला, जो राजिस्थान में बनता है, बिहार में बनता है, उत्तर प्रदेश में, यहां का नह दो दोस्तों वीडियो पसंत आया होगा अगर पसंत आया होगा अगर पसंत आये तो लाइक कर दोस्तों के साथ अपने रिलेटिव के साथ जतना ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजे, क्योंकि हो सकता है उनको ये वीडियो आप से ज्यादा जरूरत हो, अगर आपने अभी तक मेरा इस चैनल को subscribe नहीं के है तो वीडियो के right set में नीचे red color का subscribe button है उसे press करके subscribe कर दीजे साथी साथ subscribe button के right set में एक bell icon आजाएगा उसको भी press करके open कर दीजे और उसके बाद all को press कर दीजे ताकि इसमें कोई भी informative videos डालता हूँ या तो कोई भी हेल्स से सम्मदित कोई भी वीडियोज डालता हूँ तो उन सारा वीडियोज का नोटिफिकिशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे और वो वीडियो देखने का मौँका सबसे पहले आपको ही मिले विश यौल देश थेंक यू भरी मुच फर वचिंग दिस वीडियो बाई बाई